हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम लोग भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में झारखंड की क्या भूमिका रही और झारखंड में वहाबी आंदोलन, उग्र राष्ट्रीयता का प्रचार प्रसार किस प्रकार हुआ, इससे संबंधित जितने भी एमसीक्यू बनेंगे वो सारे एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे। और इससे पहले मैंने झारखंड के इतिहास से संबंधित practice question काफ़ी कराए हैं, जिन्होंने नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। और अगर आप चैनल के साथ पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका लाभ मिल सके। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का सेशन। आज हम लोग स्वतंत्रता संग्राम में हम लोग वहाबी आंदोलन के बारे में देखेंगे, फिर आगे एक जितने भी टॉपिक है सब टॉपिक को हम लोग करते चलेंगे। तो पहला क्वेश्चन है आज का, वहाबी आंदोलन के झारखंड इलाके में प्रसार का दायित्व निम्न में से किसे सौंपा गया था? यानी कि वहाबी आंदोलन के प्रसार के लिए नेतृत्व जो सौंपा गया था झारखंड में, वो किसे सौंपा गया था? शाह मोहम्मद हुसैन, मुबारक हुसैन, इजराइल अंसारी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, शाह मोहम्मद हुसैन को झारखंड में वहाबी आंदोलन के प्रसार का नेतृत्व सौंपा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में वहाबी आंदोलन की शाखाएं कहाँ खोली गई? डाल्टनगंज, जमशेदपुर, गुमला या फिर राजमहल। इसका सही उत्तर हो जाएगा option D, Rajmahal. Next question है, संथाल परगना क्षेत्र में वहाबी विचार धारा का प्रसार किसने किया? मीर उस्मान, इब्राहिम मंडल, अमरुद्दीन या फिर बी और सी दोनों। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इब्राहिम मंडल और अमरुद्दीन दोनों दोनों ने जो है संथाल परगना में वहाबी विचारधारा को फैलाने का काम किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजारीबाग में निम्न में से कौन सा व्यक्ति अहमद शाह बरेली जी से मिलने बरेली गया था? कमरुद्दीन, मीर उस्मान, इब्राहिम मंडल या फिर जमील खां। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option B, Mir Usman. Next question है नेक्स्ट क्वेश्चन है, वहाबी आंदोलन के दौरान पाकुड़ में निम्न में से किस व्यक्ति को आजीवन कारावास की सज़ा मिली थी? पाकुड़ में किसे उम्र कैद की सज़ा मिली थी, ये आपसे पूछा गया है वहाबी आंदोलन में। अब्दुल गफ्फार खां, मीर उस्मान, इब्राहिम मंडल या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Ibrahim Mandal, option C. Next, अब हम लोग उग्र राष्ट्रीयता का प्रचार प्रसार देखेंगे इसमें। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कहाँ के क्रांतिकारी आंदोलन का गहरा प्रभाव झारखंड पर पड़ा था? ठीक है, यानी कि कहाँ के आंदोलन का प्रभाव झारखंड में पड़ा था, ये आपको बताना है। तो मिजोरम, ऑप्शन बी नागालैंड, असम या फिर बंगाल। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा?
दोस्तों बंगाल के जो भी क्रांतिकारी आंदोलन हुए थे बंगाल में, उसका जो प्रभाव है ज़्यादा झारखंड में पड़ा था, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या है? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में क्रांतिकारी गतिविधियों का प्रमुख केंद्र निम्न में से कौन सा शहर था? देवघर, पाकुड़, गढ़वा या फिर गुमला। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए देवघर। आपको पता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी उस समय भी देवघर में ही सबसे पहले क्रांति शुरू हुई थी, तो ये देवघर क्रांतिकारी गतिविधियों का प्रमुख केंद्र रहा था। निम्न में से झारखंड के किस शहर में स्वर्ण संघ यानी गोल्डन लीग, ये लीग होगा, लोग नहीं लीग, ठीक है, गोल्डन लीग नामक एक संस्था कायम की गई थी जिसका उद्देश्य क्रांतिकारी क्रियाकलापों का प्रसार करना था। रांची, देवघर, गोड्डा या फिर पाकुड़। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option B Deoghar. Next question है, बारीन्द्र कुमार घोष समेत कई तरुण क्रांतिकारियों ने देवघर में निम्न में से किस संस्था की स्थापना की थी? सिल्वर लीग, सिलेरबाड़ी, गोल्डन लीग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी गोल्डन लीग यानी कि स्वर्ण संघ। स्वर्ण संघ, स्वर्ण संघ की स्थापना किसने की थी? बारीन्द्र कुमार घोष ने। कहाँ पे की थी? देवघर में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवघर स्थित निम्न में से किस मकान का उपयोग क्रांतिकारी बम बनाने और अपने सहयोगियों को इस दिशा में प्रशिक्षित करने में किया करते थे? स्वर्ण मंदिर, बाबा द्वार, शांति कुंज या फिर सिलेरबाड़ी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सिलेरबाड़ी, ठीक है, सही उत्तर क्या हो जाएगा? सिलेरबाड़ी। सिलेरबाड़ी का उपयोग क्या करते थे? बम बनाने के लिए और जो भी सहयोगी थे उसको प्रशिक्षित करने के लिए। सिलेरबाड़ी नामक मकान किस वर्ष बम बनाने की सामग्रियां बरामद हुई थी? यहाँ से बम बनाने की सामग्री बरामद बरामद हुई थी कब? उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में, उन्नीस सौ दस ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। महान क्रांतिकारी महान क्रांतिकारी अरविंद घोष एवं बारीन्द्र घोष के नाना राजनारायण बसु कहाँ के रहने वाले थे? रांची, जमशेदपुर, पलामू या फिर देवघर। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? देवघर। आपने सुना होगा अरविंद घोष, बारीन्द्र घोष, ठीक है, इनके जो नाना थे वो कहाँ के रहने वाले थे? देवघर, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रांतिकारी बारीन्द्र घोष की शिक्षा दीक्षा की शुरुआत झारखंड के किस शहर में हुई थी? देवघर, रांची, पाकुड़ या फिर गोड्डा। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए देवघर में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवघर स्थित आर मित्रा उच्च विद्यालय क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का सूचक है। यहाँ के किस प्रधानाचार्य द्वारा युवकों को क्रांतिकारी प्रशिक्षण दिया जाता था? आपको बताना है प्रधानाचार्य का नाम। जतिन मुखर्जी, शांति कुमार बख्शी, वज्रभूषण मित्र या फिर ए के राय। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option B Shanti Kumar Bakshi. Next question है, Sukumar Mitra B me M B B sorry Sukumar Mitra B मी मित्र एवं एम एन बॉस कहाँ के क्रांतिकारी नेता थे? ठीक है, यहाँ पे ये बी मी नहीं होगा, बी बी होगा। ठीक है, बी बी मित्र। ठीक है, सुकुमार मित्र, बी बी मित्र और एम एन बॉस कहाँ के क्रांतिकारी नेता थे? देवघर, रांची, पलामू या फिर गढ़वा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Deoghar, option A. Next question है, रोडा रोडा आर्म्स केस में शामिल झारखंड के दो क्रांतिकारी प्रभुदयाल हिम्मत सिंह और बैद्यनाथ विश्वास कहाँ के रहने वाले थे? रांची, जमशेदपुर, दुमका या फिर धनबाद। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? दुमका। 1913 ईस्वी में गिरिडीह में खंभे पर आवर स्वाधीन भारत, ठीक है, आवर स्वाधीन भारत शीर्षक के पर्चे किसने चिपकाए थे? इंद्रभूषण राय, जीवन क्रिस्टो राय, अरुण राय या फिर निर्मल चंद्र बनर्जी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option D Nirmal Chandra Banerjee. Giridih का निम्न में से कौन सा व्यक्ति क्रांतिकारी क्रांतिकारियों को धन मुहैया कराता था? कौन धन मुहैया कराता था? मनोरंजन गुहा यानी ठाकुरदा, संजीव कुमार, निर्मल बनर्जी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? मनोरंजन गुहा यानी ठाकुरदा जो है वो क्रांतिकारियों को धन मुहैया करा कराते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजारीबाग स्थित कोलंबस महाविद्यालय के किस क्रांतिकारी छात्र को हजारीबाग का जतीन बाग कहा जाता है? कहा नहीं, कहा जाता है, ठीक है, कहा जाता है। निर्मल चंद्र बनर्जी, इंद्रभूषण राव, राम विनोद सिंह या फिर विनय सिंह। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी राम विनोद सिंह।
टाटा कंपनी में कार्यरत कौन सा व्यक्ति रक्त रंजित क्रांति से भारत को मुक्त करना चाहता था? 1908 ईस्वी में उसने न्यूयॉर्क से स्पष्ट घोषणा की कि रक्त रंजित क्रांति से ही भारत को मुक्त किया जा सकता है। वो कौन व्यक्ति थे जिन्होंने कहा था, न्यूयॉर्क से घोषणा किया था कि जो भारत है उसको रक्त रंजित क्रांति से ही मुक्त किया जा सकता है? अमरनाथ मुखर्जी, पीसी बनर्जी, रामाधार सिंह मुंडा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए अमरनाथ मुखर्जी। ठीक है, ये टाटा कंपनी में कार्यरत थे और इन्होंने कहा था रक्त रंजित क्रांति से ही भारत को अंग्रेजों से मुक्त किया जा सकता है। ढाका ढाका मेमन सिंह तथा कलकत्ता के क्रांतिकारी निम्न में से किस स्थान पर छुपकर गुप्तचर गुप्त प्रचार करते थे? जमशेदपुर, लातेहार, गढ़वा या फिर हजारीबाग। इसका सही उत्तर हो जाएगा जमशेदपुर। वीरेंद्रनाथ भट्टाचार्य कहाँ का एक प्रमुख क्रांतिकारी था? पाकुड़, जमशेदपुर, रांची या फिर देवघर। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी देवघर। वीरेंद्रनाथ भट्टाचार्य के मकान पर अक्टूबर 1927 ईस्वी में छापा मारा गया, जहां से पिस्टल, कारतूस के साथ साथ साहित्य बरामद किए गए। इस केस को क्या नाम दिया गया? ढाका षड्यंत्र केस, मेरठ षड्यंत्र केस, देवघर षड्यंत्र षड्यंत्र केस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी देवघर षड्यंत्र केस। देवघर षड्यंत्र केस में कुल कितने व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया? पाँच, दस, पंद्रह या फिर बीस। तो देवघर षड्यंत्र केस में कुल बीस व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया था। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। हेमंत नाथ घोष जो क्रांतिकारियों को धन मुहैया कराते थे, कहाँ के रहने वाले थे? दुमका, रांची, सिंहभूम या फिर पलामू। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? दुमका। एक ठाकुर दा थे जो भी वो भी धन मुहैया कराया करते थे, ठीक है। और एक हेमंत नाथ घोष है जो धन मुहैया कराया करते थे किसको? क्रांतिकारियों को। तो जो ठाकुर दा थे वो कहाँ से करते थे? जो ठाकुर ठाकुर दा है, ठीक है, ये गिरिडीह के थे, ठीक है। और गिरिडीह से ये क्रांतिकारियों को धन मुहैया कराया करते थे। और जो हेमंत नाथ घोष है वो दुमका के थे, जो क्रांतिकारियों को धन मुहैया कराए थे। तो ये आपको याद रखना है। चाईबासा से प्रकाशित क्रांतिकारी पत्रिका तरुण शक्ति का संपादक कौन था? आनंद कमल चक्रवर्ती, रामनाथ बोस, विभूति भूषण बनर्जी या फिर रामचंद्र शाही। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? आनंद कमल चक्रवर्ती, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट अब हम लोग गांधी युग से संबंधित एमसीक्यू करेंगे। गांधी युग से संबंधित इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को नज़रबंद रखने के लिए कलकत्ता से रांची कब लाया, ठीक है, कब लाया गया? 1914 ईस्वी में, 1916 ईस्वी में, 1917 ईस्वी में या फिर 1918 ईस्वी में? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी 1916 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, प्रारंभ में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को रांची में कहाँ रखा गया था? खूंटी, तमाड़, मोहराबादी या फिर टाटी सिलवे? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? मोहराबादी में रखा गया था इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने रांची में कौन सी संस्था स्थापित की थी? रहमत इस्लाम, अंजुमन इस्लामिया, मदरसा इस्लामिया या फिर बी और सी दोनों? इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी और सी दोनों, यानी कि अंजुमन इस्लामिया और मदरसा इस्लामिया दोनों की स्थापना किसने की थी? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने। कहाँ पे की थी? तो रांची में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को नज़रबंदी से कब मुक्त किया गया? 27 दिसंबर 1919 को, 5 जुलाई उन्नीस, यहाँ पे उन्नीस सौ होगा, ठीक है, 1920, 1 जनवरी 1921 या फिर 3 जून उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बाईस। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? 27 दिसंबर 1919 को। महात्मा गांधी के चरण झारखंड की धरती पर पहली बार, पहली बार कब पड़े? 3 अगस्त 1915 को, 4 जून 1917 को, 3 मई 1918 को या फिर 5 फरवरी 1921 ईस्वी को। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? 4 जून 1917 ईस्वी को झारखंड की धरती पर पहली बार महात्मा गांधी का चरण पड़ा, यानी कि पहली बार झारखंड आए थे। गांधी जी किसके निमंत्रण पर रांची आए थे? ठीक है, किस, किन्होंने, किसने उनको निमंत्रण दिया था? श्याम कृष्ण सहाय, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जयपाल सिंह या फिर सुबोध कांत सहाय। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? श्याम कृष्ण सहाय। श्याम कृष्ण सहाय के निमंत्रण पर वे रांची आए थे। 4 जून 1917 को रांची आगमन के पश्चात गांधी जी किसके यहाँ ठहरे थे? बसावन सिंह, यद-, यदुवंश सहाय, जयपाल सिंह या फिर श्याम कृष्ण सहाय। इसका सही उत्तर हो जाएगा श्याम कृष्ण सहाय। इनके बुलाने पे ही आए थे और इनके पास ही ठहरे थे।
गांधी जी के झारखंड आगमन के समय उनके साथ और कौन थे? कस्तूरबा गांधी, देवदास सिंह, रामदास या फिर उपर्युक्त सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कस्तूरबा गांधी भी थी, देवदास गांधी भी थे, रामदास भी थे, यानी ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंपारण आंदोलन के दौरान, चंपारण आंदोलन आपको पता है 1917 ईस्वी में हुआ था। गांधी जी उसी समय झारखंड आए थे और उस समय कितने दिन के लिए रहे थे यहाँ पे? पंद्रह दिन, इक्कीस दिन, पच्चीस दिन या फिर तीस दिन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, इक्कीस दिनों तक झारखंड में रहे थे। कहाँ जाने से पहले? चंपारण जाने से पहले। चंपारण आंदोलन की रूपरेखा झारखंड के किस स्थान पर तैयार की गई? जमशेदपुर, पलामू, रांची या फिर देवघर। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? रांची। रांची में इसकी रूपरेखा तैयार हुई थी। 1917 ईस्वी में महात्मा गांधी महात्मा गांधी मोतिहारी से चलकर रांची किससे मिलने आए थे? Wilkinson, major Nesan, lieutenant governor Edward Gait या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, सॉरी, इसका सही उत्तर हो जाएगा option C, lieutenant governor Edward Gait. ठीक है, एडवर्ड गेट से मिलने के लिए गांधी जी चंपारण से, सॉरी मोती मोतिहारी से, ठीक है, मोतिहारी से रांची आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिनट एक मिनट दोस्तों, ये क्वेश्चन यहाँ पे है, थोड़ा आगे पीछे हो गया। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित महान कवि रविंद्रनाथ टैगोर के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में आपको बताना है कौन सा कथन सही है। टैगोर का झारखंड क्षेत्र से गहरा संबंध था। गीतांजलि के कुछ अध्यायों की रचना उन्होंने रांची में की थी। या फिर टैगोर की पुस्तक गीतांजलि वीरभूम, मानभूम और झारखंड की प्राकृतिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को चित्रित करती है, या फिर उपर्युक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उपर्युक्त सभी, यानी कि झारखंड से उनका गहरा संबंध रहा था और गीतांजलि के कुछ अध्याय उन्होंने झारखंड के रांची में इन्होंने रचना की उसकी, और उनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है गीतांजलि, ठीक है, उसमें वीरभूम, मानभूम और झारखंड की प्राकृतिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को भी दिखाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रांची में रॉलेट एक्ट और जलियांवाला बाग हत्याकांड के आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? बिंदेश्वरी पाठक, भागवत पांडे, गुलाब तिवारी या फिर ओम प्रकाश पांडे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा Gulab Tiwari, option C. Next question है, पलामू जिला कांग्रेस कमेटी की स्थापना कब हुई? 1915 ईस्वी में, 1919 ईस्वी में या 1920 ईस्वी में या फिर 1921 ईस्वी में? इसका सही उत्तर हो जाएगा 1919 ईस्वी में, option B. Next next question है, रांची एवं हजारीबाग जिला कांग्रेस कमेटी की स्थापना कब हुई? 1920 ईस्वी, 1922 ईस्वी, 1921 ईस्वी या फिर 1925 ईस्वी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन ए, 1920 ईस्वी में हजारीबाग जिला कांग्रेस कमेटी का गठन हुआ था। दोस्तों ये था आज का क्वेश्चन, और अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग असहयोग आंदोलन, ठीक है, असहयोग आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन हम लोग करेंगे और फिर हम लोग भारत छोड़ो आंदोलन और आज़ादी के बाद जो भी झारखंड की स्थिति थी उससे संबंधित क्वेश्चन करेंगे। फिर झारखंड आंदोलन यानी कि झारखंड को एक अलग राज्य दर्जा, अलग राज्य बनाने की जो मांग उठी थी उससे संबंधित क्वेश्चन हम लोग करेंगे। और इस तरह से बहुत सारे हम लोग सीरीज़ में एक प्रैक्टिस करेंगे और आने वाले विभिन्न परीक्षाओं के लिए ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप अधिक से अधिक संख्या में जुड़ें और जो पहली बार जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।